हम सिरी राम की तुमको भगतों कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में स्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं हम सिरी राम की तुमको भगतों कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में स्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े कां जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े कां वैवसवत मनुजी ने बसाया था कौशल परदेश पावन सर्यू नदी कटट और खंड है भारत देश कितने ही प्राकर्मी राजा उनके बनसज थे उन्ही में से तो राजा दशरत भी है एक हुए वेदों के ग्याता थे राजा धर्म के रक्षक थे बड़े दयालो रण में कुशल और प्रैजा पालक थे इश्वर की भगती करना उन्हें बड़ा ही भाता था उनके राज में प्रजा को कोई कष्ट न आता था जैसे राजा दशरत थे वैसा सब चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोग्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगणे का जो सुमर राम का ना बन जाते बिगणे का कर असनान एक दिन राजा लगे देखने दर पड़े श्वयत बाल कुछ आए नजर कभी जो ये श्याम वर्ण लगे सोचने राजा धलने लगा मेरा योवन निह संतान हु मैं ना जाने अब तक किस कारण जो न हुई संतान कौन मेरा वन्स चलाएगा कौन मेरा उत्राधी कारी बन कर आएगा इतना सोच के राजन ने विद्वान है बुलवाएए लगे पूछने राजा कौन सयत ने किया जाएए पुत्रेश्ठी अग कर लो पंडित ये बतलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगडे का अपने कुल गुरु वशिष्ठ खों फिर तो दश्रत ने बुलवाया जो सुमर राम का ना बन जाते बिगडे का अपने मन का सारा भेद फिर उनको बत लाया गुरू वसिष्ठ भी हुए अतिप्रैसन मनों काम ना जा पुत्रेश्ठी यग्य करने का है किया विधी विधा बड़ी मनों रमयग शाला का फिर निर्माल कराया शाम बर्ड का एक गोड़ा भी गुरु जी ने मंगवाया अपनी तीनों रानियों को राजन ने खबर सुनाई सुनकर के तीनों ही रानी मन में है हर शाई विधी विधान से यक्य प्रारंभ फिर करवाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में श्री राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगडे का जो सुमर राम का ना बन जाते बिगडे का विध्वान तपस वीरिजी मुनी गड़ कितने यग्य में आएं पवित्र मंत्रों चारण के संग यग्य रहे करवाएं सब के साथ में राजाने हैं मधुर्वयोहार किया यग्य में जितने ग्यानी पधारे हैं आभार किया रिसियों के सानित्य में जब यग्य हुआ संपन भेट किया राजन ने सबको बड़ा थाने और धन यग्य प्रसाद चढ़ा के राजन ने सब में बटवायां अपनी तीनों रानियों को भी है परसाद खिलायां होंगे पुत्र चार उन्हें पंडित बतलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्न अयोध्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगले का जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगले का चैत्र मास के सुक्ल पच्छ की आई नौमित थी गर्भ से कौशल्या के घड़ी ये राम जन्म की थी शामवर्ण के पुत्र हुए हैं बड़े ही तेजस्वी सुनकर बड़े ही हुए प्रसन राजा दसरत जी फिर तो रानी कैकेई को भी एक पुत्र हुआ रानी सुमित्रा ने भी दो पुत्रों को जन्म दिया हर सोलास में सारी नगरी कर रही मंगलगान सबको ही राजा दसरत ने दिया उचित है दान नाम करण फिर पुत्रों का राजन करवाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म योग्या में स्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगडे का जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगडे का गुरू देव ने बड़े पुत्र को राम चंद्र दिया नाम भरत नाम दे कर मंजले को कर दिया है सुब का रानी सुमित्रा के पुत्रों की फिर बारी आई लच्छमन और सत्रो घन नाम रख कर है रीत निभाई बीते समय के साथ में पुत्र होने लगे बड़े तीनों लोक में चर्चे दसरत पुत्रों के होने लगे जाने लिया ये भोलेने आगे विश्नों के अवतार बाल रूपी दर्शन करने का मन में है विचार बनके मतारी भोले अयोध्या नगरी आते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में ती राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का भोले बने मतारी वानर बन गए हैं हनुमान गली गली लग खेल दिखाने वो तो अयोध्या आन सिरी राम ने भीवानर का खेल देखना चाहा राजा दशरत ने हैं उनको महलों में बुलवाया देखा खेल जो आनर का तो हुए बड़े प्रसन भक्त और भगवान का देखों कैसे हुआ मिलन सिरी राम ने जिद करके वो वानर रखना चाहा राम दर्स को भोले ने ये सारा खेल दिखाया करदर्शन स्री राम के वो कैलाश को जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मा योद्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े का चिछा ग्रहण की बारी आई चारो भाईयों की अल्प काल में अस्त्र सस्त्र की सिक्छा ग्रहण कर ली मात पिता और गुरु सेवा में बड़े वोलीन हुए सीख लिए हैं पाठ सभी एक बार जो बता दिये राम चंद्र बड़े भाई सारे ही कामों में निपुड़ तीनों छोटे भाई करते उनका अनुसरण चारो तरफ ही फैल गई फिर तो उनकी ख्याती उनके विवाह की अब राजा दश्रत की एक छाती गुरू वसिष्ठ को अपने मन की बात बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में श्री राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम काना बन जाते बिगड़े कां लेकिन बीच में द्वार पाल संते साल आए हैं जो सुमर राम काना बन जाते बिगड़े कां लेकिन बीच में द्वार पाल संते साल आए हैं विस्मा मित्र राजन आपके द्वार पे आए हैं सुनकर विस्वा मित्र नाम बड़ तसरत जी हर साएं आदर सहित उन्हें दरबार मिलेकर हैं आएं बोले आपके दरसन से हैं हम सब धन्य हुए हुआ राज दरबार भिपावन आपके चरण छुए आने का पर्योजन मुनिवर अब तो आप बताएं खुद को बिछा दू मैं चरणों में अगर आप चाहें विस्वा मित्र राजन को फिर ये बत लाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मायोत्या में शिर्राम जवाते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगडे का जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगडे का बोले विस्वा मित्र है राजन मुझे को पता ये हैं रिसि मुनियों को रगुकुल करता आया सहायता है जो मैं मांगने आया हूँ देना है बड़ा कथिन मांगने से पहले राजन तुम्हे देना होगा वचन बोले दसरत है मुनिवर तुम मांगो निह संको प्राड जाए पर वचन न जाए हैं रगुकुल की सोच बोले विस्वा मित्र मुझे करना है यग अनुष्ठान मारिच और सुबाहू तानों विग्न करे है आन। यग्य हो पूड इसलिए हम राम को चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मयोत्या में श्री राम जुआते हैं, हम कथा सुनाते हैं जो सुमरि रामका ना बन जाते बिगडेका राम को मांग लिया तो राजा दसरत भी चकराए बोले राम बिना हे मुनिवर मुझसे जिया ना जाए चाहो तो मैं चलू अभी ले करके सेना साथ अभी राम तो है बालक ना इनकी कुछ आउकार कैसे मुकाबला उन दुष्टों का ये कर पाएंगे क्या होगा जो उनसे युद्ध में हारी जाएंगे सुनके विस्वा मित्र को ये आया है बड़ा ही क्रोध बोले इनकी शक्ती का तुमको भी नहीं है बोध राम लखन को अपने साथ फिर वो ले जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म आयोध्या में श्री राम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरे राम का नहां बन जाते बिगड़े कां रिस्विस्वा मित्र के संग आ गए हैं दोनों भाई अती बला और बला नाम की विद्या भी पाई बोले मुन की ये विद्याए जो भी पाता है इस संसार में स्रेष्ठ पुरुस फिर वो कहलाता है सर्यू नदी कि टट पर फिर डाला है डेरा आन राम लखन से बोले कर लो तुम असना नोर्धा करके फिर जल पान भी थोड़ा कर ले ना विश्रा लेकिन गुरु सेवा को समझा पहला उन्होंने कां करके गुरु की सेवा फिर विश्राम को जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म अयोध्या में स्रीराम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगडे कां जो सुमर राम का ना बन जाते बिगडे कां प्रात काल फिर गुरु के संगे वो सर्यों टट आएं एक वनवासी मुनी देख उन्हें नौका है लाएं तीनों बैठे नौका में फिर करली नदियां पाएं मुनिवर ने हैं प्रकट किया उनका ही बड़ा अभाः सिरीराम ने देखा के घन घोर बड़ा है वन गुरुवर जी से लगे पूछने वो इसका कारण बोले ताड का नाम राच्छ सीने है कहरढाया जितने यह मानों थे सब को मार के है खाया कर दो वद तुम ताड का का हम यही चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेगे जन्म अयोध्या में स्रीराम जो आते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का जो सुमर राम का नाम बन जाते बिगड़े का बोले राम की स्त्री तो बड़ी होती है को मल ताड का राक्चसी में है कहां से आया इतना बल विश्वा मित्र ने उनको फिर किस्सा सभी सुनाया रिसिमुनियों पे ताड काने हैं कितना कहर बर पाया करने को वद सिरी राम फिर हो गए है तैयार देख ताड का उनको आई करती चीख पुकार सिरी राम ने उन पे कर दी फिर तो वाड़ वरसा देख युद्ध को सल भईया का लखन रहे हर शार सिरी राम फिर ताड का को पर नोक पठाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्मा योग्या में श्री राम जवाते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े कां जो सुमर राम का ना बन जाते बिगड़े कां विश्वा मित्र बैठ गए हैं फिर तो यग्य करने करना चाहां भंग था मारिच और सुबाहों ने अपनी माया का दोनों ने ऐसा जाल फैलाया यग साला पे है आकास से मदिरमा से बरसाया लेकिन सुरी राम ने उनकी ना चलने दी चांग राम के हाथों आया उन दोनों भाईयों का काव राम लखन को विश्वा मित्र फिर तो गले लगाए बाले कांड ये डियस पालन है स्रध्धा से गाए फोजी सुरेस भी राम चरण में सीस जुकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं लेके जन्म आयोध्या में स्री राम जुआते हैं हम कथा सुनाते हैं जो सुमरिराम का नाम बन जाते बिगडे कां